के गाइज वाट्स अप कैसे हैं सब लोग और फिर से अपको स्वागेदर मेने चैनल साइगल फूटनस में तो गाइज आशा करता हूँ हम सब लोग ठीक होंगे जैसे कि आप देख रहे हैं उपर के वैदर कितना सेक्सी हो रहा है इस टाइम और बहुत अच्छा वैदर हो र है सके आपका मसल तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं उसके लिए मैं आपको बताओं आपको खाली डंबल की हैल्प से ही आप परफॉर्म कर पाएंगे तो आप जिस दिनके बास डंबल निकाल लीजिए और मेरे साथ वकॉट परफॉर्म कीजिए तो गैज आज वी लॉग में वीडियो स्टार्ट करने से पहले में आपको बताओं कि बहुत से पंदें होते जिन्हें डावट रहता है और जो कुछ वर्काउट गलत परफॉर्म करते हैं तो सबसे पहले मैं परताओं कि आप जब भी वर्काउट परफॉर्म करें चाहे वह उप के आपका जो परफॉर्मइंस है वो बिल्गुल थीक रे यानि आप बिल्गुल प्रापर तरीके से बना वकाउट करें जिससे कि आपके प्रॉपर उसी मसल पेंपक्त आए और एक्सप्रेशन उसी मसल पर जिस मसल को ट्रेन करना चाहते हैं for example जैसे आज मैं आपको bicep train करके बताने वालों with the help of a dumbbell तो आप ध्यान रखे कि जिस हिसाब से आप training परफॉर्म कर रहे हैं वो हमारे पूरे biceps पर है तो इस चीज को आप इस वीडियो के अंदर ध्यान रखेगा तो चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं तो इससे पहले गाइस जिन लोगों ने व्रकॉट से पहले कुछ नहीं खाया तो वो लोग खा सकते हैं थीके मैं तो अलरडी घा रख है अगर आप लोग चाहें तो आप कौफी पी सकते हैं डाक चॉकलेट का सकते हैं जिससे ज्यादा अच्छा फीद होगा वरकॉट के साइजी जो कि आप परफॉर्म कीजिए गर पे जिससे आपको बेटर रिस्पॉंस मिलेगा तो चलिए सबसे पहले ने डंबल लेने चलते हैं तो गाइस आज में वकट बताओं को सबसे कि सबसे पहले हम करेंगे बाइसे जंबल कर जो कि अभी तक की बाइसे गुरोव करने के लिए बहुत से लोग जो है वह वह बाइसे जंबल कर परफॉर्म नहीं करते हैं बड़ आपको इसका डिसडवांटेज बताओं कि जो लोग नहीं करते हैं नोग बहुत बड़ दिसडवांटेज और जो लोग परफॉर्म करते उनके बहुत बड़ बढ़ा एडवांटेज यह है क्यों कि जब आपको two double लेने पढ़ेंगे कोई वेड़्र लीजिए उसका आपनीं चिफ द्यान रखना है कि वो जो dumbbell है आपकी shoulder की level पे रहे बार रखते हैं कहीं लोग कहीं लोग पीछे रखते हैं कहीं लोग आगे रखते हैं आपने सिर्फ इतना focus करना है कि जो dumbbell है आपके shoulder के भीकुछ सीधा रहे और elbows आपकी मेंशा बार की तरफ हो ताकि जो सारा pressure है आपके वो shoulder के peak के उपर आए इस तरीके से ठीक है गाईस मेरे पूरे peak के उपर impression आ रहा है इस हसाब से आपने करना है तो चलिए हमने workout start करते हैं हम हर workout का 4 set आपने perform करने हैं मैं आपको दिखाने के लिए भी एक एक दो दो set इपर फॉर्म करके बताऊंगा तो सबसे पहले चलिए उपना workout start करते हैं मिश्चर डंबल आपने shoulder के सामने रखने है Individually one shoulder के level पे लेके आए देन उसको slow down फिर shoulder के level पे लेके लेके पर उसको slow down आपने एक चीज़ का ध्यान रखते हैं जो मैंने भी आपको बताया कुछ लोग इसके मिस्टेक क्या करते हैं कि वो जटके से डंबल उठाते हैं और पूरा नहीं उपर लेके आते जैसे अब साइड से देख रहे हैं भी डंबल नीचे है बट आपको लेके जाना उपर यानि shoulder के level पे तो इस चीज़ का ध्यान रखी थी यह वी लॉग में थोड़े पहले भी शूट कर रहा था बट कर रहा नहीं मैंने क्योंकि बारिश आगी दी तो मैं रुक्के कर रहा हूं इससे मुट पूरी गीली हो रखी है तो गाइस यह आपने देख लिए किसे दर्दे परफॉर्म करने इसके आप लिम्टेट सेट परफॉर्म किजी जितने मैंने आपको बता रखें उससे ज्यादा नहीं ठीक है क्योंकि जब भी आप ओवर्ट्रेनिंग करते हैं उसका भी एफेक्ट पड़ता है वैसे ओवर्ट्रेनिंग इस गुट फॉर यू मसल बट कुछ केसिस में ओवर्ट्रेनिंग अच्छी नहीं होती क्यों क्योंकि अगर आप ओवर्ट्रेन कर रहे हैं आपको डाइट और न्यूट्रिशन भी ज़्याद अची होगा तो इस चीज़ का आपने हमेशा ध्यान रखना है ओप आपको यह वर्ट्रेनिग समझ आ गया होगा इसके आपने चार सेट प्रफॉर्म करने हैं बारा से पंदर रेपरेशन की बीच में अगर आपके घर में सेम वेट पड़ा है डंबल सेम वेट के हैं तो हमेशा ध्यान रखिए कि आप सेम वेट है तो आप 12 रेप से स्टार्ट कीजिए फिर 13 14 15 ऐसे आपने चार सेट परफॉर्म करने हैं अगर आपके पास वेट जादा है तो आप उसे चेंज कर सकते हैं तो आप ध्यान रखिए कि पहले आप वेट जादा उट रेपरेशन जादा लीजिए ज़ए सब बढ़ाएंगे तो आप ट्राइज जरूर कीजिए अगला मेरा वर्काउट है है करना चाहते हैं तो चलिए अब परफॉर्म करने के लिए मैं सबसे पहले आपको बताओ पोजीशन हमारी सेम रहेगी हाथ शोल्डर के पैरलर अपर हैड जो होगा हमारी डंबल को इसको हलका सा बार की तरफ हमोड़ेंगे इस रीके से आप देख रहे होंगे जैसे डंबल करते हैं इसको हलका सा भार की तरफ मैंने मोड़ा ताकि जब मैं इसको उपर कर लेकर जाओ तो मेरे बाइसस के पीक पे एफेक्ट है साथ मेरे फोरम्स पे भी एफेक्ट है तो चलिए इसको परफॉर्म करते हैं इसके भी हम परफॉर्म करेंगे 15 रेपटेशन या 12 जिसे हम बोलेंगे हैमर कर्ल्स तो इसका मैं दुबार आपको बता दूँ जब भी परफॉर्म कीज़ेगा हाथ एकदम सीधा शोल्डर के लेवल पे ना बाहर ना अंदर जब इसे आप उपर लिफ्ट करेंगे तो सीधा आपने उपर लिफ्ट करना इसको शोल्डर के पैर करने के लिए हम कुछ ले लेते हैं या कुछ सप्लिमेंट यहां कुछ ऐसी ट्रिक होती है जिसके वएसे बॉड़ी बिल्डर्स के या फिजीक प्लेयर्स के बाइसे ज्यादा ग्रो होते तो आप लोग को पता है कि जैसे मैं भी मैं फिजीक प्लेयर हूं तो ऐसी कोई टेक करल है जो कि सबसे बेस्ट होता है आपकी बाइसे स्पीक के लिए अगर भी आप भी चाहते हैं कि आपकी बाइसे स्पीक मेरी तरह हो तो आपको भी कंसेंट्रेशन करनी बहुत ज़रूरी है इसके भी हम सेट करेंगे बारा से पंदरा के बीच में और तीन से चार रैप्स यहां सेट इसके भी हम निकालेंगे तो चलेगा इस वरकौक स्टार्ट करते हैं उसके लिए आपको सिर्फ एक ही डंबल की जुरत है इसके पोजीशन मेरी ध्यान से देखिएगा कि सबसे पहले जब भी आप परफॉर्म करें जिस भी हाथ का आपने परफॉर्म करना है उस हाथ की अपरफॉर्म करें उसका पैर इसली की सीध में होगा और डूसरे पैर को आप बहुत कर सकते थोड़ा ऐसवदा बैलस बनाने के लिए दूसरे हाथ को आप चाहें तो अपने नीं पे रख सकतें तो चलिए वरकौक स्टार्ट करतें तो गाइस जब भी आप इसे परफॉर्म करें हम एक चीज का ध्यान रखें कि यह इस वाले पैर से स्टार्ट होगो और इधर वाले शोल्डर के उपर आएगा अब सेम ऐसे दूसरे हाथ के साथ भी आपने करना है वो बले हाथ को उसका पैर उसी की सीध में रहेगा और दूसरे पैर थोड़ा सा बाढ़ ताकि आपके बैलंस बन सेगे इस वाले हाथ को चाहिए तो हम नीते रख सकते हैं पीछे रख सकते हैं चलिए वकोफ स्टार्ट कर इसको भी आपने सेन तरीके से परफॉर्म करना है यहाथ इस पहर से स्टार्ट हो और इधर वाले शोडर तक जाएगा तो गई इसके भी आपने परफॉर्म करने हैं चार सेट वेट अपने अपने कोर्डिंग लिफ कर सकते हैं यह तीन एकसरीज हैं जो बेसिक एकसरीज हैं और आप इनके यूज से अपने बैसर अच्छा ग्रो कर सकते हैं तो होब आपको वीडियो ची लगी होगी तो इस वी करें क्योंकि मैं आपके लिए दूप में वीडियो पना रहा हूं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्स्राइब करें वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और कॉमेंट करके मुझे बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी थैंक्स वर वाचिंग मैं वीडियो